Hello friends, welcome to my YouTube channel Shakyani vlog. आज मैं आपको साबूदाना के पापड़ बनाना बताऊंगी। यहाँ पे मैंने साबूदाना को हल्का पानी डाल के रात भर भिगो के रखा है। ये देखिए किस तरीके से पूरा एकदम खिला खिला सा हो गया है। अब हम साबूदाना के अंदर पानी डालेंगे। यहाँ पे मैंने आधा किलो साबूदाना लिया है, इसमें मैंने दो लोटे पानी डाला है। ये देखिए हमारा दो लोटा पानी हो चुका है। अब हम इसको गैस पे चढ़ा देंगे। यहाँ पे मैंने गैस को ऑन कर साबूदाना का भगोना गैस पे रख दिया है। अब हम इसको एक प्लेट से ढक देंगे। यहाँ पे मैं प्लेट से इसको ढक रही हूँ। अब इसको थोड़ी देर पकने के बाद इसमें हम थोड़ा सा ऑयल डालेंगे। आप नमक स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे वृत्त वाला नमक यूज़ किया है। ये देखिए हमारा साबूदाना बनना स्टार्ट हो चुका है। अभी ये पूरी तरह से नहीं बना है, इसको बीच-बीच में चलाते रहना चाहिए जिसे नीचे लगे ना। कम से कम इसको आपको 20-25 मिनट तक पकाना पड़ेगा, तब जाके ही आपका साबूदाना अच्छा सा बनेगा, एकदम खिला खिला सा। इस तरीके से आप इसको चलाते रहिए, बीच-बीच में चेक करते रहिए। साबूदाना बनना स्टार्ट हो चुका है। ये देखिए इसमें कितना सारा बबल आ रहा है, ये लिक्विड फॉर्म में आ चुका है। अब हमारा साबूदाना तैयार हो चुका है। अब हम गैस को बंद कर देंगे। तो चलिए अब हम इसके पापड़ बनाते हैं। यहाँ पे मैं एक खाट पे पन्नी बिछा के उस पे हम साबूदाना का पापड़ बनाएंगे। तो सबसे पहले मैंने इसको बैटर को पन्नी के ऊपर डाल दिया और इसको चमचे की सहायता से राउंड अप कर दिया है। इसी तरीके से हम अपने धीरे-धीरे सारे पापड़ बना लेंगे। ज़्यादा पतला नहीं करना है वरना ये चिपक जाएगा। थोड़ा आप इसको मोटा ही रखें। यहाँ पे मैं अपने सारे पापड़ इसी तरीके से बना लूँगी। हमारे पापड़ बन रहे हैं। पन्नी पे ही आप इसको बनाएं, कपड़े पे बनाएंगे तो ये ख़राब हो जाएगा। इस तरीके से हमने अपने सारे पापड़ बना लेना है।
अब हमारे सारे पापड़ बन चुके हैं। ये देखिए, मैं आपको इसको पास से भी दिखा दूँगी। आधा किलो में मेरे कम से कम सत्तर अस्सी पापड़ बन चुके हैं और मैंने जबकि थोड़ा बड़ा साइज़ का ही पापड़ बनाया है। देखिए कितना इसमें एक एक दाना आपको दिखाई दे रहा है पापड़ का। अब आपको दो तीन घंटे की धूप के बाद इसको पलट देना है। इस तरीके से आप धीरे से सभी पापड़ों को पलट देंगी, जिससे इसके दूसरी साइड भी धूप लग जाए। सभी पापड़ को अच्छे से पलटिए और इसको सूखने दीजिए। उसके बाद में एक बार आप फिर पलट दीजिए इसको, फिर सूखने दीजिए। आपको करीब इनको दो तीन दिन की धूप लगानी है। देखिए फ्रेंड्स, हमारे पापड़ सूख चुके हैं। ये मैंने यहाँ पे दो दिन इनको धूप में सुखाया है। ये देखिए इसका दाना कितना अच्छा लग रहा है देखने पे। तो चलिए अब हम आपको इसको सेक के दिखाते हैं। यहाँ पे मैंने एक छोटी सी कढ़ाई ले ली है, उसमें मैंने सरसों का तेल डाला है। आप कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं, रिफाइंड वगैरह। उसको अच्छे से गर्म कर लेना है। तेल हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। यहाँ पे मैंने पापड़ डाला है। देखिए हमारा पापड़ कितना एकदम फूल के निकला है और ये एकदम वाइट है। थोड़ा सा सरसों का तेल है, इसलिए थोड़ा आपको पीलापन नज़र आ रहा होगा। रिफाइंड ऑयल में आप सेकेंगे तो ये एकदम वाइट निकल के आएगा। इसी तरीके से आप अपने पापड़ सेक लीजिए जितने आपको खाने हों। तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी साबूदाना के पापड़ की रेसिपी। यहाँ पे मैंने धीरे धीरे चार पांच पापड़ सेक के आपको दिखा दिए हैं। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं अगली बार फिर से एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार। इस तरीके से हमारे साबूदाना के पापड़ बन चुके हैं, आप इसे एंजॉय कर सकते हैं। धन्यवाद।